हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में, जिसमें बात करने वाले हैं कोस्ट गार्ड एक 2023 बैच। जैसे कि आपको पता है, पर डे आपका चार बजे साइंस का मॉक टेस्ट लग रहा है और ये आठ वो मॉक टेस्ट होने वाला है नाविक डीबी जीडी यांत्रिक। फुल मॉक टेस्ट करेंगे सामान्य विज्ञान और अब की बार कोस्ट गार्ड पार करने वाले हैं। आपके एग्जाम में दस क्वेश्चन आते हैं साइंस के, मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पे डिस्कस करेंगे पैंतीस पेपर और पेपर नंबर होने वाला है आठवां। अभ्यास पेपर सेट भारतीय तटरक्षक सेक्शन वन नाविक जीडी डीबी और यांत्रिक के लिए जो भी आपका कोस्ट गार्ड का लेवल है सेम उसी को मेंटेन करते हुए अब ये लेवल बढ़ते जा रहा है और आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाले हैं। और अगर आपने पैंतीस कर दिया ना ये मॉक टेस्ट तो फिर आपका साइंस में क्वेश्चन नहीं बचने वाला है। ओके, आराम से टिक करके आइएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। सच में सपना है कोस्ट गार्ड में ही जाना है तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन के बटन को प्रेस कीजिए ताकि जो भी अपडेट आए सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाइएगा। एंड आपको करना क्या है, कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन हो, क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर आस्क कर लीजिएगा। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं और स्टार्ट करते हैं इस सेशन को। तो चलिए हम मॉक टेस्ट नंबर आठ स्टार्ट करेंगे। पैंतालीस मिनट का आपके पास टाइम होता है सेक्शन वन के लिए। सेक्शन वन का मॉक टेस्ट है। सेक्शन वन में आपका किस चीज़ का इंग्लिश का हमने डिस्कस कर लिया आठवां आठ मॉक टेस्ट। अगर आपने नहीं देखा तो उसका भी प्ले लिस्ट बना हुआ, आप जाके चेकआउट जरूर कीजिए। साठ मिनट का, सॉरी साठ नंबर का आपके पास क्वेश्चन होता है, साठ क्वेश्चन साठ नंबर का, पैंतालीस मिनट और निगेटिव मार्किंग नहीं होता। ये बार बार इसलिए बताना पड़ता है, बहुत सारे बच्चे हैं जो नए नए जुड़ते हैं उनको पता नहीं रहता है। तो चलिए हम अब डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर कहाँ से। तो क्वेश्चन नंबर स्टार्ट करेंगे आपका किसी से, तो क्वेश्चन नंबर चलिए स्टार्ट करते हैं सामान्य विज्ञान का, और यहाँ से स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को। ओके राइट, चलिए क्वेश्चन को थोड़ा सा जूम कर लें एंड वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर नहीं किया है तो, एंड सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर स्टार्ट करते हैं वन से। ओके, अवतल दर्पण में परछाई कैसे बनती, कैसी बनती है, राइट। आपको बताना है वास्तविक, आभासी, ए और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। मतलब कि कैसे बनती है आपको बताना है, रियल है, इमेजिनरी है क्या, या फिर दोनों है, या फिर इनमें से कोई नहीं है। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है क्वेश्चन नंबर वन का आंसर। अवतल दर्पण में परछाई कैसी बनती है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के रिगार्डिंग, आपके एग्जाम से का लेवल है जो वही मेंटेन किया जा रहा है। तो आप लोग और थोड़ा सा लेवल आपको बढ़ता हुआ नजर आएगा हर मॉक टेस्ट में, ताकि आप किसी भी लेवल का आए साइंस का क्वेश्चन तो आप टिक आउट करके आएँ। ऐसा नहीं कि आप जो है वही छोड़ छाड़ के चले आएँ, तो ऐसा नहीं। ओके, तो अवतल दर्पण में परछाई कैसे बनती है, तो वास्तविक और आभासी दोनों बनती है, जो कि ऑप्शन ए एंड बी मतलब कि सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। ओके, चलेंगे क्वेश्चन नंबर टू पे। क्वेश्चन नंबर टू में दिया गया है एसआई प्रणाली में वायुमंडलीय दाब की इकाई। एसआई प्रणाली में अगर पिछला आपने मॉक टेस्ट लगाया होगा, मॉक टेस्ट नंबर सेवन अगर लगाया होगा तो उसमें मैंने बताया था कि वायुमंडलीय दाब का इकाई क्या होता है। तो इसलिए बोल रहा हूँ कि आप लोग वन से लास्ट तक जरूर देखिए, बहुत ज़्यादा आपके लिए हेल्पफुल होने वाला है। तो एसआई प्रणाली में आपको बताना है वायुमंडलीय दाब, ओके, बताना है प्रेशर का इकाई आपको बताना है, यूनिट बताना है क्या होता है। ऑप्शन ए में दिया है न्यूटन, ऑप्शन बी में दिया है मीटर स्क्वायर, सी में दिया है किस चीज़ का, प्रकाश दूरी, और डी में दिया है पास्कल। ओके, तो वायुमंडलीय दाब का क्या होता है, चलिए मैं कुछ आपको हल्का कर दूं। न्यूटन किस किस चीज़ का होता है, बल का, मतलब कि फोर्स का होता है, बल जिसको लिखना हो लिख लेगा। मीटर स्क्वायर किसका होता है, किसका होता है पता है क्या? <laughs> प्रकाश दूरी किसका होता है नहीं पता ना, ये भी अगर आपने पिछला देखा होता तो आपको क्लियर होता। चलिए इसमें जो आंसर हो जाएगा मैं आपको बता दूं, अगर ये भी बता देता दूसरा भी तीसरा तो आपको पता ही है, और तो आपका आंसर हो जाएगा वायुमंडलीय दाब का पास्कल होता है, जो कि डी आपका राइट आंसर हो जाएगा सेकंड नंबर क्वेश्चन का। चलेंगे क्वेश्चन नंबर टू पे, और क्वेश्चन नंबर टू में दिया गया है यूरिया उत्सर्जक, <clears throat> यूरिया उत्सर्जक, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू है। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री, राइट, टू तो हो गया, थ्री में दिया यूरिया उत्सर्जक है, ऑप्शन ए हाइड्रोजन, बी है ऑक्साइड, सी है नाइट्रोजन, डी है सल्फ्यूरिक। थोड़ा सा तबीयत डाउन है इसलिए थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है। ये कौन सा आंसर सही होगा, hydrogen, oxide, nitrogen, sulphuric. Right answer क्या होगा क्वेश्चन नंबर थ्री का आपको बताना है। तो देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है, राइट। तो मैं बता दूं आपको कौन सा सही होगा। सबसे पहले देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है तीन नंबर क्वेश्चन का आंसर, राइट। तो इसमें जो आंसर हो जाएगा यूरिया उत्सर्जक है किस चीज़ का, नाइट्रोजन का, जो कि आपका option C is the right answer हो जाएगा। ओके, चलेंगे क्वेश्चन नंबर फोर पे, एंड क्वेश्चन नंबर फोर में दिया गया है खाने के नमक का सूत्र क्या होता है। मैंने आपको जो भी बच्चे बैच से जुड़े उनको ऑलरेडी सूत्र प्रोवाइड करा दिया है, फॉर्मूला प्रोवाइड करा दिया है कि किस चीज़ का क्या सूत्र होता है, क्योंकि ये आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन बनने वाला है। ओके, ऑप्शन ए है N A C L, B है H two S O four, C है K M N O four, D में दिया है Z N O four. Okay, खाने के नमक का सूत्र क्या होता है आपको बताना है, N A C L, H two S O four, K M N O four, Z N O four. Okay, चलिए बताइए कौन हो क्या होता है खाने के नमक का सूत्र। ओके, तो क्वेश्चन नंबर फोर है और क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर क्या होगा देखते हैं। सबसे पहले कौन बताए, जो खाने नमक का सूत्र होता है वो क्या होता है, चलिए मैं बताता हूँ। वो होता है एन ए सी एल। क्या होगा, एन ए सी एल, जो कि option A is the correct answer हो जाएगा। चलिए चलेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव पे। आप लोग थोड़ा सपोर्ट कीजिए, जिसने भी लाइक नहीं किया प्लीज़ लाइक कर दे। ओके, लाइक ज़रूर कर दिया करे। निम्न में से कौन सी गैस वातावरण को प्रदूषित प्रदूषण नहीं करती, एक बार शेयर भी कर देंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। कौन सी गैस है जो वातावरण को मतलब कि वायुमंडल को आपको प्रदूषित नहीं करती है, तो वो बताना है, राइट। एनवायरनमेंट को जो कि आपको पॉल्यूटेड ना करे, वो कौन सी गैस है। ऑप्शन ए है कार्बन डाइऑक्साइड, बी है कार्बन मोनोऑक्साइड, सी है ऑक्सीजन, डी है सल्फर डाइऑक्साइड। तो इसका आंसर तो मुझे लगता है कि कोई ऐसा नहीं होगा जिसका, जिसको ये, ये आंसर भी नहीं पता होगा। <clears throat> चलिए फिर भी एक बार चेक कर ले, हो सकता है ऐसे भी महान प्राणी हो जो इसका आंसर भी गलत कर दे, तो भाई साहब इसका आंसर ना गलत करिएगा, बाई चांस गलती से आज एग्जाम में तो। ओके, जो वातावरण को प्रदूषण नहीं करता है वह ऑक्सीजन। आपको पता है हम लोग ऑक्सीजन ग्रहण करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, पेड़ पौधे कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, ऑक्सीजन छोड़ते हैं। तो ये तो भाई साहब सही होना चाहिए ना। कार्बन डाइऑक्साइड खतरनाक है भाई साहब, चलिए ओजोन का सूत्र, ये भी आप लोग को मिला होगा क्वेश्चन। ओजोन का सूत्र है क्या होगा? ऑप्शन ए है ओ थ्री, बी है जेड एन, सी है एन टू, डी है डी टू। जो भी बच्चे अभी तक सात मॉक टेस्ट लगाए हैं वो इसका आंसर क्लियर कर देंगे, मतलब कि बता देंगे कि सही आंसर कौन सा होगा, एकदम हंड्रेड परसेंट। जो भी अभी तक सात दिए होंगे मॉक टेस्ट वो ज़रूर बताएंगे कि इसका आंसर क्या होगा। ओके, चलिए मैं बता दूं ओजोन का जो सूत्र होता है वो क्या होता है, बता दे क्या? चलिए इसका होता है ओ थ्री, जो कि option A is the correct answer हो जाएगा। ओके, फल, फलों को खट्टा होने, होने किसका कारण है? जो फल हो जा, आपको पता है कि जो आपके फ्रूट्स हैं वो खट्टा हो जाते हैं, राइट। खट्टा हो जाने का कारण आखिर क्या है? उसका आखिर कोई तो कोई कारण होगा ना, कोई भी चीज़ हो रहा है तो उसका कोई ना कोई कारण है। ऑप्शन है क्यूनन विधि, बी है वाष्पीकरण विधि, सी है तुष्टिकरण विधि और डी है आसवन विधि। चलिए अब बताइए फलों का खट्टा होना किसका कारण है, फटाफट बताइए। सबसे पहले राइट आंसर सेवन का क्या होगा? जो फलों का खट्टा होना किसका कारण है भाई साहब, जल्दी से बताइए, जल्दी से जल्दी बताइए। तो मैं बता दूं आपको, फलों का खट्टा होना क्यूनन विधि का, का यही है, क्यूनन विधि, जो कि option A is the correct answer हो जाएगा। चलेंगे क्वेश्चन नंबर एट पे। एंड क्वेश्चन नंबर एट में दिया गया है विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है, ये भी आपको मैं प्रोवाइड करा दिया हूँ। और जो बच्चे इसको प्रॉब्लम हो रहा होगा, एक बार मेरा इसमें ये इससे एक ट्रिक वीडियो है, जीके का जादू एक है, उसमें आपको ये मिलेगा। जीके का जादू एक प्लेलिस्ट है, मेरा चैनल पे ही है, इसी चैनल पे आप जाके चेक कीजिए, जीके का जादू प्लेलिस्ट है, उसमें बहुत सारे आपको हेल्पफुल चीज़ें हैं जो आपके लिए काम की चीज़ें हैं, जिसमें ये विटामिन वाला भी है, तो एक बार जाके जरूर चेकआउट कीजिएगा। ओके, विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है, उसमें आपका ए बी सी डी सब जितने भी हैं वो सारे क्लियर हो जाएंगे। तो कौन सा रोग होता है बताइए। ए में दिया है रतौंधी, बी में स्कर्वी, सी से बेरी बेरी, डी से, डी में दिया है रिकेट्स। ओके, चलिए, तो विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है वो आपको बताना है। देखते हैं सबसे पहले राइट आंसर कौन देता है। ओके, तो चलिए देखते हैं कौन बताता है। तो विटामिन जो सी की कमी से रोग होता है वो कौन होता है? होता है भाई साहब पता होगा स्कर्वी, जो कि option A B sorry B is the correct answer, right. चलेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन पे। एंड क्वेश्चन नंबर नाइन में दिया गया है, ये भी विटामिन से संबंधित ही क्वेश्चन आ गया है। रिकेट्स किस की कमी के कारण होता है, मतलब कौन से विटामिन के कारण जो रिकेट्स बीमारी होता है वो किस कम, किसकी कमी के कारण होता है, किस विटामिन के कमी के कारण होता है। ऑप्शन है विटामिन डी, बी है विटामिन ए, सी है विटामिन बी, विटामिन और डी में दिया विटामिन सी। ये सारे ही ए बी सी डी जो भी आपके विटामिन है वो सारे का सारा ऑलरेडी मैंने प्रोवाइड करा रखा है। जीके का जादू एक बार ज़रूर देख लीजिएगा, ये आपको सारा जीके का जादू जो है ना वो ट्रिक से याद हो जाएगा। ओके, कि कौन सा क्या होता है, कैसे होता है, सारा कुछ आपको ट्रिक से ये बता रखा है। इसमें जीके का जादू जो भी बच्चे हैं जुड़े हैं वो चैनल से वो ज़रूर एक बार चेक कीजिएगा, बहुत ज़्यादा आपको हेल्पफुल मिलने वाला है जीके का जादू से। रिकेट्स किसकी कमी के कारण होता है, तो आप बताइए भाई साहब, जल्द से जल्द, जल्द से जल्द बताइए, जल्द से जल्द बताइए, रिकेट्स किसकी कमी के कारण होता है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, हो जाएगा विटामिन डी। विटामिन डी के कारण रिकेट्स बीमारी जो होता है विटामिन डी के कारण। और यहाँ पे भी आपको मिला है, इसलिए मैंने यहाँ पे नहीं क्लियर किया, नहीं तो आप फिर से आपको टिक कर देते हैं आराम से, इसलिए मैंने इसको रोक दिया। ओके, चलिए क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, मतलब सॉरी क्वेश्चन नंबर टेन लिख लीजिए आप, क्वेश्चन नंबर टेन है। और आयोडीन की कमी से होने वाला रोग है, कई सारे रोग आ गए भाई साहब। आयोडीन की कमी से होने वाला रोग है, कौन सा रोग है भाई साहब? आयोडीन की कमी से होने वाला रोग कौन सा रोग है भाई साहब? पीलिया है, आंत्र ज्वर है, गलगंड है, या फिर एनीमिया है। तो आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है आपको बताना है। देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर। ओके, तो आयोडीन की कमी से, आयोडीन की कमी से आपको पता होगा, थोड़ा सा भी दिमाग लगेगा तो आपको आयोडीन की कमी से एक एक घेंघा रोग जिसे बोलते हैं, हाँ इधर बिहारी वगैरह, मतलब हम लोग बिहार से हैं तो इधर लोग बोलता है घेंघा रोग, जो कि गला वगैरह के पास में कुछ प्रॉब्लम होता है तो इसे आयोडीन की कमी से होता है, उसे गलगंड बोलते हैं। आप इसे नोट कर सकते हैं, जो कि option C is the right answer हो जाएगा। जो बिहार से होंगे एक बार बताइए कि उसको क्या बोलते हैं। ओके, जो भी बिहार वाले हैं, सॉरी हाँ बिहार वाले बच्चे जो भी हैं, बिहार वाले एक बार बताइए विटामिन डी की कमी से जो रोग होता, सॉरी आयोडीन की कमी से जो रोग होता है गला का, उसे क्या बोलते हैं अपने बिहार वाले भाषा में बताइएगा। ओके, भोजपुरी में। ओके, तो सभी लोग भोजपुरी में बताएंगे, देखते हैं कौन कौन बताता है। और वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिएगा। सपना है कोस्ट गार्ड में जाना है तो पैंतीस पेपर दीजिए, आपको लग जाएगा कि अब भाई साहब ये हम जादू कर रहे हैं। ओके, आप कोई भी साइंस का पेपर उठाइएगा, जो कोस्ट गार्ड का लेवल है, साइंस अगर देखा जाए तो इतना छोटा नहीं है कि हम पैंतीस mock test में कवर कर दें, बट आपका जो एग्जाम में जो आता है उसके हिसाब से इनफ हो जाएगा। ओके, अगर सपोर्ट रहा तो आपको आगे चल के सौ सौ क्वेश्चन का एक एक मैराथन लगा देंगे तो बहुत ज़्यादा आपसे हेल्पफुल होने वाला है। तो एक एक हज़ार क्वेश्चन आपको कराने वाला हूँ साइंस में, एक हज़ार कौन सा, सॉरी एक हज़ार कम से कम। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। सपना है कोस्ट गार्ड में जाना है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन के बटन को प्रेस कीजिए, टेलीग्राम जुड़िए। कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन हो, क्वेरी हो, कमेंट सेक्शन में जरूर आस्क कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों चलते हैं। जय हिंद, जय भारत। एक टाइम याद रखिएगा, छः बजे आपका इंग्लिश का mock test है, देना ना भूलेंगे। और चार बजे आपका किस चीज़ का ये है, चार बजे चल रहा है आपका, चार बजे से चल रहा है किस चीज़ का, आपका साइंस का, राइट। चार बजे साइंस और छः बजे आपको इंग्लिश में भी आ जाना है एकदम टाइम से। तो चलिए दोस्तों चलते हैं।